हलो दोस्तो समीदा खातुन बलोग में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग ठीक है हम लोग ठीक है दोस्तो आप भी ठीक रहे और आपका पड़िबार भी ठीक रहे है चलिए दोस्तो आज मैं कपरे की कटीन कर रही हूँ ये फरोख है तो फरोख है तो इसको मैं काट लेती और इधर से यह कट गिया हुआ इधर से गला थोरा काट लोगी और उसके बाद फिर इसको फोल्ड करती हूं चार फोल्ड तो इसमें मैं बाजू निकालोंगी यह आस्तीन निकाल रही हूं तो दोस्तो ये आस्तीन निकाल लेती हूं और उसके बाद इसमें का घेर अमरैला निकालोंगे अमरैला घेर निकालोंगे तो दोस्तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें और हमारे वीडियो को लाइक करते रहें और चैनल भी सस्क्राइब करते रहें दोस्तो ये अमरैला है धेर है ये बच्चों सब को बाजू में आस्तीन में लगाएंगे तो इसको भी फोल्ड करके और काट लेती हूँ ये इसको कोने से फोल्ड करके काट लेती हूँ और थोरा सा इधर से कोने से कपरा निकाल लेंगे और इसको दखिए ये यही है अमरैला बाजू तो इसको जुआंड कर देंगे इसमें आस्तीन में तो ये अमरैला हो जाएगा तो दोस्तो ये चोली है उपर का चोली और ये आस्तीन है जिसको बाह बोलते हैं बाजु वो बाजु है और ये बाजु का इधर में ये घेर है ये अमरैला घेर है अभी बच्चों लोग बहुत पसंद करते रहते हैं और बहुत पेंते रहते हैं जहां देखते हैं वहां खली अमरैला चला हुआ है और अमरैला गहरा लहेगा का घेर है नीचे का सब कट गया हुआ है और शिरिफ और आप गला का पट्टी काटना बांकि है चलिए दोस्तों आप मैं दूसरा कांड कर लेती हूं जारीव लगा लेती हूं अभी सफाई नहीं किया हूँ, सभी सफाई करना बाकी है और बच्चों लोग खाना उना खा करके और कटोरी उटोरी साइड में रख देते रहते तो सभी को उठा लेती हूँ और बकरी को भी निकाल लेती हूँ और इधर में भी मैं जारू लगा लोगी इसको इधर बारी है इधर थोरा सा उड़र वे मैं बांडे रही हूँ तो मैं इसको बांड देती हूँ और इसी में इसको मैं घास असे लगा दूगी और ये बरतन भी पुरा समेट करके और धो सभी को साब करना जारू धो लोगी झाल झाल